हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आप लोगों को अपने छोटे से गार्डन में लगे फूलों के बारे में बताने जा रहा हूँ कि किस तरह मैं अपने फूलों के पौधों में ढेर सारे फ्लावर हो रही है। मेरे फूलों के पौधे फूलों से लद गए हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विकास नायक है और आपका मेरे YouTube channel Vikaslifecaptured group में स्वागत है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और बताइएगा मेरा वीडियो कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारे गुलाब के पौधे में कितने सारे गुलाब खिल कर आए हैं। पूरा पेड़ फूलों से लद गया है। ये मैंने नर्सरी से पौधा खरीद के लाया था। आप लोग पहले वीडियो में देख चुके हैं, हमने नर्सरी से बहुत से पौधे परचेस करके लाए थे। देख सकते हैं दोस्तों, येलो या पीताम्बरी जिसे बोलते हैं, ये गुलाब देखने में हमारे आँखों को बहुत अच्छे लगते हैं। साथ ही में दोस्तों, मैंने लाल गुलाब का टाइम लैप्स की मदद से फुटेज लिया है, जो काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं। ये कुछ देसी गुलाब के फूल हैं जिनमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग आई है। आप अगर थोड़ा ख्याल रखें तो देसी गुलाब के फूलों में भी अच्छी फ्लावरिंग ला सकते हैं। उसी के साथ दोस्तों, मालती के फूल जो हमारे यहाँ पूजा में बहुत यूज़ किया जाता है, इसमें भी बहुत सारी फ्लावरिंग हुई है। इसी, उसी के ब-, उसी के बगल में आप लोग देख सकते हैं, ये फ्ला-, फूलों में भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हुई है। ये फूल काफ़ी लंबे समय तक टिक जाते हैं और अपने गार्डन में खिले हुए रहते हैं, जिसे देखने से अच्छा लगता है। उसी के साथ में लगे एक फूल जिसे आप सभी जानते हैं, बारहमासी, ये हर महीने में फूल खिले रहते हैं। साथ में ही हमारे गार्डन में लगे हुए कैलेंडुला के फूलों का एक टाइम लैप्स फुटेज जो काफ़ी अच्छा लग रहा है, मैंने शेयर किया हुआ है। उसी से लगे गेंदे के फूलों में भी बहुत सारी फ्लावरिंग हुई है। गेंदे के पौधे फूलों से लद गए हैं और ये फूल लंबे समय तक बने रहते हैं, जिसे देखने से हमारे घर और आँखों दोनों को अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं इन फूलों का साइज भी काफ़ी बड़ा होता है और ये एकदम खिल कर आए हुए रहते हैं।
छोटे से पौधे में इतनी सारी फ्लावरिंग हुई है कि फूल किसे पूरा पेड़ लद गया है। ये काफ़ी अच्छे और सुंदर दिखाई देते हैं। आप देख सकते हैं छोटे-छोटे पॉट या गमलों में भी ये काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग देते हैं और हमारे गार्डन की शोभा बढ़ाते हैं। देखिए दोस्तों, अगर घर में फूल खिले हों और आप उन्हें देखें तो आपका मन भी एकदम प्रसन्न रहता है। इसीलिए कुछ समय अपने फूल के पौधों को देना ज़रूरी है। तो दोस्तों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों, आप नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना ना भूलना। यकीन मानिए दोस्तों, हम आपके लिए छोटे से छोटे रूप में नए नए वीडियो लेकर आते रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों, राम राम।